तीन एग्जाम KVS, NVS, UPSC तीनों का ही एग्जाम्स का पूरा का पूरा सिलेबस आपका इस बैच में कवर होगा। आप जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे, अगर कोई ऐसा टॉपिक है जो किसी स्पेसिफिक एक एग्जाम में है तो आपको बता दिया जाएगा कि ये टॉपिक्स सिर्फ इनको पढ़ना है और बाकियों को नहीं पढ़ना है, बाकियों को रिवाइज नहीं करना, तो वो पूरी अपडेट आपको यहाँ पर मिल जाती है। एक मास्टर बैच है, क्योंकि आप जैसे भी UPSC की या KVS की तैयारी कर रहे हैं तो हम हर बार जो है हर एग्जाम ही दे रहे होते हैं, KVS, NVS, UPSC तीनों को। तो ये बैच एक बार फिर से मैं आपको बता देती हूँ, टाइमिंग थर्ड जनवरी आज ही से स्टार्ट हो रहा है, सिक्स थर्टी पी एम पर हमारा बैच शुरू हो जाएगा। मंडे टू फ्राइडे जो है इसकी टाइमिंग रहेगी। और अगर आज आप सिक्स थर्टी पी एम तक इस बैच को ज्वाइन करते हैं तो आपको इस पर ट्वेल्व थाउजेंड का जो डिस्काउंट हमने न्यू ईयर पर रखा था वो आपको आज भी मिल सकता है। तो अगर आप चूक गए हैं इस ऑफर के लिए तो इसका जो ऑफर है आपको ट्वेल्व थाउजेंड रुपये तक का डिस्काउंट, अगर वो आज की आज आप ज्वाइन करते हैं क्लास स्टार्ट होने से पहले सिक्स थर्टी पी एम से पहले, तो आपको ट्वेल्व थाउजेंड का डिस्काउंट जो है इस पर मिलता है। इस बैच में आपको क्या-क्या फैसिलिटीज मिलती हैं, इस बैच में आपको पूरा का पूरा सिलेबस कवर होगा। तो हम यहाँ पर फुल सिलेबस जो है वो कवर करेंगे। जो भी क्लास में पढ़ाया जाएगा, क्लास जो भी नोट्स होंगे वो आपको पीडीएफ की फॉर्मेट में मिलते हैं, जो कि इस ऐप पर ही अवेलेबल रहेंगे, वहां से आप देख सकते हैं। कुछ लोगों की हैबिट होती है कि नहीं हमें हार्ड कॉपी नोट से पढ़ना है, तो इस बैच के साथ आपको हार्ड कॉपी नोट्स भी दिए जाते हैं ताकि आप अपने हार्ड में भी नोट्स जो हैं वो अपने रेडी कर सकें। ठीक है, इसके साथ साथ जब भी हम कोई टॉपिक करते हैं सबसे मेन इंपॉर्टेंट है कि हमने उससे कितना सीखा, तो टेस्ट सीरीज, तो टेस्ट सीरीज भी आपके जो है इस बैच में इंक्लूडेड होती है। आपकी online computer based CBT based होती हैं, आप उनको अटेम्प्ट कर सकते हैं और आप देख सकते हैं कि आपका एनालिसिस करके कि कितने सही हैं कितने गलत, उसके बाद आपको वो बता दिया जाता है। आप जो है जैसे ही कोर्स में टेस्ट अटेम्प्ट करते हैं उसके बाद वो पूरा एनालिसिस आपके सामने आ जाता है। अब लाइव बैच है ये, यानी कि इंटरेक्शन हमारी रहेगी, जैसे कि आप अभी यूट्यूब पर लाइव देख रहे हैं तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई कर सकती हूँ। ठीक इसी तरीके से हमारे बैच में भी, बट यहाँ पर आपको बोलने की जो है वो नहीं है ऑप्शन, जैसे जूम में होता है, आपने गूगल जो है क्लासरूम किया है, तो यहाँ पर जब हम बैच करेंगे लाइव क्लासेस तो वहाँ पर आपके पास स्पीक का ऑप्शन है, आप बोल सकते हैं, अपनी क्वेरी बोलकर बता सकते हैं, लिखकर बता सकते हैं, कमेंट सेक्शन में दोनों ही ऑप्शन अवेलेबल रहेंगे। ठीक है, तो इसमें आपका जो क्लास का टाइमिंग रहेगा उसमें आपका पूरा का पूरा हम सिलेबस कवर करवाते हैं। और जो भी क्लास अगर बाय चांस आप किसी दिन नहीं अटेम्प्ट कर पाए, किसी दिन नहीं देख पाए क्लासेस, तो आपके रिकॉर्डेड सेक्शन में रहती है। यानी कि अगर आप इस बैच को एक दो दिन बाद भी ज्वाइन कर रहे हैं, बाय चांस ये वीडियो आप तक बाद में पहुंचती है, तो जो भी हम ऑलरेडी क्लासेस कर चुके होंगे वो आपके पास रिकॉर्डेड सेक्शन में रहेगी। और अगर आप लाइव बैच ज्वाइन नहीं करना चाहते, रिकॉर्डेड बैच ज्वाइन करना चाहते हैं, तो हमारे पास रिकॉर्डेड बैच भी अवेलेबल है, उसकी भी डिटेल आप हमारे हेल्पलाइन नंबर पर हमें कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहले कि बैच कैसे ज्वाइन करना है, आपको Study Portal Academy आपको डाउनलोड करना है। डाउनलोड आप एंड्रॉयड और आईफोन दोनों पर कर सकते हैं, दोनों के लिए हमारे पास ऑप्शन अवेलेबल है।
उसके बाद आप प्रिंसिपल लिखेंगे तो आपके पास प्रिंसिपल से रेलिवेंट जितने भी कोर्सेज होंगे वो आपके पास विजिबल हो जाएंगे। तो आपको जो ये थर्ड जनवरी वाला है, ठीक है, डेट देख के आपको बैच ज्वाइन करना है थर्ड जनवरी, या आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, आपको इस बैच का लिंक मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं आपको इसका लिंक प्रोवाइड कर दूंगी, आप वहां से डायरेक्टली क्लिक करके इसके बैच के बारे में देख सकते हैं, ठीक है। तो CCS CCA में पार्ट फाइव है, वहाँ पे है हमारे बारे में। पार्ट फाइव में क्या चीज़ें हैं, पेनल्टीज़ के बारे में और डिसिप्लिनरी अथॉरिटीज़ के बारे में। तो इसी के पार्ट में जो सबसे पहला रूल आता है वो है रूल इलेवन, जो है पेनल्टीज़ के बारे में, जिसमें कि माइनर मेजर पेनल्टीज़ हैं। तो उनको हम यहाँ पे समझेंगे कि कौन सी माइनर है और कौन सी मेजर पेनल्टीज़ हैं। तो सबसे पहले जब हम माइनर पेनल्टी की बात करते हैं, यहाँ पे आपको एक चीज़ सबसे पहले ध्यान रखनी है कि जो ये है से फर्स्ट सेकंड थर्ड, तो इनमें जो लेवल है वो इसी तरीके से रखा गया है कि फर्स्ट बहुत ही माइनर है, फिर सेकंड नंबर की माइनर उससे थोड़ी हार्ड है, थर्ड नंबर की माइनर उससे थोड़ी अप लेवल है, इस तरीके से यहाँ पर रखा गया है। तो माइनर पेनल्टीज में सबसे पहला जो है वो होती है सेंसोर। तो ये अगर क्वेश्चन में पूछा जाए कि सबसे लोवेस्ट लेवल की पेनल्टी कौन सी होती है, तो सेंसोर होती है। तो वार्निंग कोई पनिशमेंट नहीं होती है, सेंसोर का मतलब होता है कि किसी की निंदा करना। कोई आपने ऐसा मिसकंडक्ट या कोई ऐसा काम कर दिया जिसपे पेनल्टी ज़्यादा देने की जरूरत नहीं थी, लेकिन आपको नहीं करना चाहिए था, आपने इरिस्पेक्टिव ऑफ कि आपको नहीं पता था, आपने कुछ ऐसा कर दिया, तो वहाँ पे उस काम की बस निंदा की जाती है, तो वो माइनर पेनल्टीज है। सेकेंड है withholding of his promotion for a fixed period. आपका जो प्रमोशन है उसको रोक लिया जाता है कुछ टाइम के लिए, मान लीजिए वन ईयर के लिए, टू ईयर के लिए। तो अगर आपका प्रमोशन रोका जा रहा है तो ये भी आपकी माइनर पेनल्टीज है। नेक्स्ट क्या है, recovery from his pay of the whole और part of any pecuniary loss. Pecuniary loss क्या होता है? Pecuniary is related to monetary, पैसे से लेन देन, ठीक है, मॉनेटरी बेनिफिट। तो recovery from his pay of the whole और part of any pecuniary loss caused by him to the government by negligence और ब्रीच ऑफ ऑर्डर। अगर आपने कोई भी काम के प्रति लापरवाही की या फिर आपने कोई भी कोड ऑफ कंडक्ट को ब्रीच कर दिया है, तो उस केस में क्या होगा, अगर गवर्नमेंट को कोई भी पेक्यूनरी लॉस हुआ है, यानी कि कोई भी मॉनेटरी लॉस हुआ है, तो उस लॉस को आपकी पे से रिकवर किया जाएगा। तो ये क्या है हमारी, ये है हमारी माइनर पेनल्टी, सेंस्योर या आपके प्रमोशन को विदहोल्ड कर दिया या आपकी जो सैलरी है उससे रिकवरी कर ली गवर्नमेंट ने अपने लॉस की। तो recovery is always done from the person, not from the GPF. तो यहाँ पे सैलरी से होगा, ठीक है, जो फ्रॉम पर्सन होगा, जीपीएफ से नहीं होगा। किसी का पीएफ अमाउंट है तो वहां से ऐसी कोई रिकवरी नहीं की जाएगी।
नेक्स्ट क्या है, a reduction to lower stage in the time scale of pay by one stage for a period not exceeding 3 years, यानी कि 3 साल से कम के लिए किसी टाइम स्केल में आप क्या कर रहे हो, उसकी स्टेज को रिड्यूस कर दे रहे हो, तो उसके लेवल को रिड्यूस कर दे रहे हो, काइंड ऑफ डिमोशन कर दे रहे हो, ठीक है, without cumulative effect and not adversely affecting his pension. तो ये जो आप करोगे उसको लेवल कम कर दोगे, एक काइंड ऑफ डिमोशन अगर आप उसका कर रहे हो तो ये आप कम्युलेटिव इफेक्ट से करोगे और 3 साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और इसका इसकी पेंशन पर जो है कोई अफेक्ट नहीं पड़ेगा। नेक्स्ट क्या कर सकते हो आप, withholding of increment of pay, जो इंक्रीमेंट होना है आपने उसको ही विदहोल्ड कर दिया तो इंक्रीमेंट को आप रोक सकते हो, तो ये भी आपका माइनर पेनल्टीज हैं। ये जो हमने लिखा है यहाँ पर क्यूमुलेटिव इफेक्ट, इसके अलावा एक नॉन क्यूमुलेटिव एक क्यूमुलेटिव इफेक्ट होता है, वो हम आगे की स्लाइड्स में देखेंगे कि कैसे ये आपकी सैलरी पर, आपके मॉनेटरी बेनिफिट पर असर डालता है। अब हम बात करते हैं मेजर पेनल्टीज की। मेजर पेनल्टीज में सबसे पहले है विदहोल्डिंग ऑफ इंक्रीमेंट, कि इंक्रीमेंट को रोक देना क्यूमुलेटिव इफेक्ट से या नॉन क्यूमुलेटिव इफेक्ट से। क्यूमुलेटिव इफेक्ट में क्या होता है, withholding and increment forever, आपने हमेशा के लिए उसका इंक्रीमेंट रोक दिया। मान लीजिए आपने 2 साल के लिए बोला कि 2 साल के लिए उसका इंक्रीमेंट रुक जाएगा, तो आपने वो रोक दिया। अब उसको जो थर्ड ईयर से मिलेगा वहां से उसको वही इंक्रीमेंट मिलेगा जो कि सबको मिल रहा है, उसी लेवल पे मिलेगा, ना कि उसका 2 साल का रुका हुआ। और यहाँ पे क्या है, withholding and increment for limited period, यहाँ लिमिटेड पीरियड के लिए आपने रोक दिया। तो arrears of suspended period shall not be given, तो इसका कोई भी एरियर नहीं दिया जाएगा अगर आप सस्पेंडेड पे हो तो इसलिए। अब यहाँ पे समझने की कोशिश करते हैं, जहां पर कि एक एग्जांपल लिया गया है कि किसी भी एम्प्लॉय की नॉन क्यूमुलेटिव इफेक्ट से उसके जो इंक्रीमेंट है उसको रोका गया है और यहाँ पे उसके मान लीजिए 2 इंक्रीमेंट को रोका गया है, तो कैसे होगा। यहाँ पे हमने बेसिक सैलरी मानी है, मान लीजिए 2018 को वो बंदा ज्वाइन किया, उसकी सैलरी 10,000 थी, ठीक है, फिर उसकी हर जो साल इंक्रीमेंट हो रही है वो उसकी 500 रुपीज़ हो रही है, ठीक है, 500 रुपीज़ उसकी इंक्रीमेंट हो रही है। तो 2019 में उसकी 10,500 हो गई, 20 में उसकी 11,000 हो गई, फिर उसकी 11,500 हो गई, ठीक है, फिर 1200, 1250 1300, इस तरीके से होनी चाहिए थी। लेकिन 2020 में आपने क्या किया, उसको नॉन क्यूमुलेटिव इफेक्ट आपने 2 इंक्रीमेंट रोकने की उसको पनिशमेंट दे दी। तो यहाँ पे जो 10,500 बाकी एम्प्लॉयज की तो होगी, लेकिन जिसको पनिशमेंट मिली है उसकी कितनी रही, 10,000 ही रहेगी। 2 साल की दी है तो दूसरे साल भी इंक्रीमेंट नहीं हुआ, तब भी उसकी सैलरी कितनी रही, 10,000 ही रही। लेकिन जब आगे की बात आएगी तो वहां पे क्योंकि क्यूमुलेटिव नॉन क्यूमुलेटिव इफेक्ट है, यानी कि हमेशा के लिए रोका नहीं जा रहा है उसका इंक्रीमेंट। क्यूमुलेटिव इफेक्ट में क्या था, हमेशा के लिए रोक दिया था। नॉन क्यूमुलेटिव यानी कि रोका नहीं जाएगा, अब आप जो यहाँ पे दोगे ना उसको पेमेंट, ये आप उसको उन सभी इंक्रीमेंट के अकॉर्डिंग दोगे जो भी आपने रोके थे। तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे टेन थाउजेंड, यहाँ पे इलेवन हो जाना चाहिए था, यहाँ पे इलेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, तो आपने सीधा उसका यहाँ पे टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड से सीधा ट्वेल्व थाउजेंड कर दिया है, ठीक है। तो आपने यहाँ पे क्या किया है, नॉन कम्युलेटिव इफेक्ट है विद होल्डिंग टू इंक्रीमेंट्स। आपने टू इंक्रीमेंट्स रोके तो हैं लेकिन लिमिटेड पीरियड के लिए रोके हैं, फॉर एवर नहीं रोके हैं। तो लिमिटेड पीरियड के लिए रोके हैं यानी कि आपके जितना भी आपका अमाउंट था, जितना भी उसका था, दो साल बाद जितना उसका एक्चुअली होना चाहिए था, अगर वो पिछले दो इंक्रीमेंट होते तो उसी के बेसिस पर आपने उसको इंक्रीमेंट दिया है। तो ये आपका क्या है, नॉन कम्युलेटिव इफेक्ट। इस केस में क्या हुआ, इस केस में लॉस उसको बस इतना हुआ कि जो दो साल की पेमेंट उसको बढ़ के मिलनी चाहिए थी वो नहीं मिली, तो इस केस में लॉस कम होता है। लेकिन अगर हम बात करें क्यूमुलेटिव इफेक्ट की तो यहाँ पे लॉस अच्छा खासा हो जाता है। आप अगर लाइफ टाइम की अगर माने तो वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा लॉस हो जाता है। तो इसमें क्या होता है, कम्युलेटिव इफेक्ट में यहाँ पर भी हमने एग्जाम्पल लिया है कि दो इंक्रीमेंट रोक दिए हैं। कम्युलेटिव इफेक्ट में क्या होता है, फॉर एवर के लिए रोक दिए जाते हैं, फॉर एवर के लिए, हमेशा के लिए रोक दिए जाएंगे। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ पर भी एग्जाम्पल इसी तरीके से लिया गया है। कोई एम्प्लॉई है, उसकी टेन थाउजेंड सैलरी है और हर साल जो उसको इंक्रीमेंट मिल रहा है वो उसको फाइव हंड्रेड रुपीज़ का मिल रहा है। तो यहाँ पे उसकी जो सैलरी का ग्राफ है, बाकी एम्प्लॉयज़ का ये ऑरेंज वाला है, ये नॉर्मल जा रहा था, लेकिन किसी एम्प्लॉय पर अब नॉन कम्युलेटिव इफेक्ट लगा दिया गया है। तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर उसको टू थाउजेंड ट्वेंटी में यहाँ पर उस पर पेनल्टी लगा दी, तो जो उसकी सैलरी थी उसको इंक्रीमेंट नहीं मिला। उसकी सैलरी यहाँ पर कितनी है, टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, दो साल के लिए लगी है तो यहाँ पर भी टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। लेकिन जब दो साल के बाद उसको मिलेगा ना, तो यहाँ पे हमने क्या किया था कि कम्युनिटी में फॉर एवर रहेगा इफेक्ट, फॉर एवर टाइम के लिए उसका इंक्रीमेंट होल्ड पे ही रहेगा। तो इसका इंक्रीमेंट आप देखोगे, नॉन कम्युलेटिव होता तो हम सीधा बारह हजार कर देते, लेकिन यहाँ पे हम इसी तरीके से करेंगे कि जितना औरों का हो रहा है तो यहाँ पे उसको 500 का ही इंक्रीमेंट मिलेगा और यहाँ पे जाके उसकी सैलरी 11,000 हो रही है, जो कि अगर पेनल्टी नहीं लगती तो 2020 में हो चुकी होती। यहाँ पे आप देखेंगे तो वो बाकी अपने जो भी उसके कलीग्स हैं उससे पीछे ही चलेगा हमेशा दो लेवल पे, क्योंकि यहाँ पे अगर कोई कलीग उसका सेम लेवल पे 12,500 है तो वो यहाँ पे 11,500 है, यानी कि 1,000 की कमी, दो दो बार इंक्रीमेंट होल्ड की कमी। तो यहाँ पे जो उसका ग्राफ है वो हमेशा दो इंक्रीमेंट नीचे रहेगा अपने कलीग से, और जो लाइफ टाइम, क्योंकि ये पूरा इफेक्ट हो गया उसके पूरे लाइफ टाइम पर, तो वहां तक ये पूरा अगर आप इफेक्ट को काउंट करोगे तो ये जो लॉस होगा ये बहुत ज़्यादा लाखों में इसका लॉस हो जाएगा, क्योंकि जितनी ज़्यादा सैलरी होगी उतनी के अकॉर्डिंग आपकी जो परसेंटेज है वो होगी। यहाँ पे तो हमने सीधा सा एग्जाम्पल लिया है, फाइव हंड्रेड रुपये इंक्रीमेंट के बढ़ाई हैं, लेकिन जितनी ज़्यादा सैलरी उतना ज़्यादा परसेंटेज, उसके अकॉर्डिंग आपकी इंक्रीमेंट, तो इसके अकॉर्डिंग पूरा फर्क पड़ेगा। तो कम्युलेटिव इफेक्ट जब भी आप किसी एम्प्लॉय पर लगाओगे मतलब उसका पूरा मॉनेटरी लॉस हो रहा है। नॉन कम्युलेटिव में हम क्या लगा रहे हैं, कुछ टाइम के लिए लगा रहे हैं, जैसे कि दो साल के लिए, तो तीसरे साल उसको एक्चुअली जो उसकी सैलरी होनी चाहिए थी दो इंक्रीमेंट मिलने के बाद वो मिलेगी। लेकिन अगर आप कम्युलेटिव इफेक्ट लगा रहे हो तो कम्युलेटिव पे आप हमेशा याद रखना फॉर एवर के लिए लगा रहे हो, हमेशा के लिए लगा रहे हो। आपने तीन इंक्रीमेंट रोके तो तीन इंक्रीमेंट रोकने के बाद चौथे से उसकी जो एज नॉर्मल जो होता है इंक्रीमेंट उसके अकॉर्डिंग होगा, उसको रुके हुए इंक्रीमेंट यहाँ पर नहीं मिलेंगे। ठीक है, I hope it clear now cumulative और नॉन कम्युलेटिव, क्योंकि ये दोनों ही आपको पता होना चाहिए, ये दोनों ही आपके मेजर पेनल्टीज हैं। ठीक है, और क्या है मेजर पेनल्टी में, आप डिमोशन कर सकते हो या फिर रिडक्शन इन पे और सैलरी। पे और सैलरी हमने देख लिया, दोनों तरीके से है, कम्युलेटिव इफेक्ट भी है और नॉन कम्युलेटिव है। तो मेजर में जो ज़्यादा होती है, मेजर में कौन सी होगी आपकी, नॉन कम्युलेटिव या कम्युलेटिव। तो बेसिकली मेजर में आपकी दोनों ही आ जाती हैं, और जो हम बात कर रहे थे माइनर में, वहाँ पे ये पेनल्टी जो है कम दी जाती है। तो मेजर की में ज़्यादा दी जाती है, जहाँ पर आपकी ग्रेड या पोस्ट को आप लोअर ग्रेड कर सकते हो, काइंड ऑफ डिमोशन, या फिर रिडक्शन इन पे और सैलरी हो सकती है। ये आपकी मेजर पेनल्टीज है। ठीक है, तो यहाँ पे एक और एग्जाम्पल दिया है। तो यहाँ पे क्या दिया है आपका रिडक्शन बाय स्टेज। ठीक है, पहले क्या था कि हमने इंक्रीमेंट को होल्ड किया, अब हमारा एग्जाम्पल क्या है कि हमने उसकी स्टेज को ही डिग्रेड कर दिया है, उसका डिमोशन कर दिया। तो यहाँ पे अगर कोई एम्प्लॉय 2018 में ज्वाइन किया, उसकी सैलरी 10,000 है और मान लीजिए हर साल जो इंक्रीमेंट हो रहा है वो 1000 रुपीज़ से हो रहा है, तो अगले साल उसकी 11 होगी, फिर 12, 13, 14, 15, 16, 17, इस तरीके से ग्राफ चलना चाहिए। लेकिन 2020 में उस पर पेनल्टी लग गई, और पेनल्टी लग गई तो उसको कितना ग्रेड कर दिया गया, एक दो तीन, तीन लेवल, दो तीन स्टेज उसको डिग्रेड कर दिया गया। कितने समय के लिए, दो साल के लिए। तो 2022 से 24 तक उस पर पेनल्टी रही, उसको तीन स्टेज कम किया गया है, तो यहाँ पे उसकी सैलरी कम हो जाएगी। जहाँ पे उसको 13,000 मिल रही थी, अब वहाँ उसकी दो ग्रेड कम किया, तीन ग्रेड कम है, यहाँ पर 14 से तीन ग्रेड कम है, तो सीधा 11,000 उसको मिलेगी। ठीक है, नेक्स्ट उसके अगले साल भी उसकी ग्यारह हज़ार रहेगी, लेकिन जब ये इसकी पेनल्टी हटेगी रिडक्शन इन स्टेज से, तो उसको ऑटोमेटिकली उतनी ही मिलेगी जितनी उसको मिलनी चाहिए थी। तो जो नॉन कम्युलेटिव इफेक्ट है वहां पे अगर हम प्रमोशन रोक रहे हैं तो सैलरी तो नहीं रोक रहे हैं, क्योंकि सैलरी उतनी रहेगी, सिर्फ प्रमोशन रोक रहे हैं। जब हम रिडक्शन इन स्टेज कर रहे हैं, उसको पोस्ट या सर्विस जो भी उसकी, उससे हम नीचे उसको लेकर आ रहे हैं, तो वहां पे उसकी सैलरी को भी हम ऑटोमेटिकली उसी पोस्ट के अकॉर्डिंग लेकर आएंगे, तो यहाँ पे भी उसका मॉनेटरी लॉस होगा। लेकिन सबसे ज्यादा मॉनेटरी लॉस कहां पर होगा, आपका कम्युलेटिव इफेक्ट में। नेक्स्ट क्या है, यहाँ पर सेम एग्जांपल, अब यहाँ पर क्यूमुलेटिव इफेक्ट है, वो हमारा कौन सा था, नॉन क्यूमुलेटिव इफेक्ट। और जब हम क्यूमुलेटिव इफेक्ट की बात कर रहे हैं तो मतलब हमेशा के लिए ये असर रहेगा, और हमेशा के लिए असर रहेगा तो यानी कि दो बार जब उसका ग्यारह ग्यारह हजार सैलरी थी, अगली बार उसकी अगर नॉन क्यूमुलेटिव होता तो सीधा सोलह हजार हो जाती, लेकिन यहाँ पे उसकी एज नॉर्मल जितना सबका इंक्रीमेंट हो रहा है सिर्फ वन थाउजेंड हुई, और यहाँ पे ट्वेल्व थाउजेंड, थर्टीन थाउजेंड, तो वो एक्चुअली अपनी ही सैलरी पे जहाँ वो थर्टीन थाउजेंड दो हज़ार इक्कीस में था, अब वो 2025 में जाके अपनी उसी सैलरी पे वापस आया है। तो इस केस में कम्युनिटी में हमेशा सबसे ज्यादा लॉस होता है।
नेक्स्ट मेजर पेनल्टीज में कंपल्सरी रिटायरमेंट भी हो सकता है, ठीक है। Pension and gratuity can be reduced as per officers discretion. तो आपकी जो पेंशन है, आपकी जो ग्रेजुएटी है, कंपल्सरी रिटायरमेंट करेंगे तो पेंशन और ग्रेजुएटी का पूरा हक है ऑफिसर्स को, डिस्क्रिशन को, कॉम्पिटेंट अथॉरिटी अपनी डिस्क्रिशन पे उसकी पेंशन और ग्रेजुएटी अमाउंट को घटा सकती है। But shall not be less than two by third of the sanction pension. लेकिन किससे ज़्यादा कम नहीं कर सकती, अगर अथॉरिटी चाहे तो कम कर सकती है, लेकिन वो जो उसकी सैंक्शन पेंशन है, जितनी उसकी एक्चुअली पेंशन होनी चाहिए, उसके टू बाय थर्ड से वो कम नहीं होनी चाहिए। तो should not be less than two by third of the sanction pension. जैसे कि मान लो टेन परसेंट डिक्रीज कर दिया, twenty percent, twenty five percent pension या ग्रेजुएटी, या दोनों भी हो सकता है, तो दोनों डिपेंड करता है। तो राइट ऑफ होल्डिंग और विदड्रॉइंग ए पेंशन और recovery from a pension lies with the president. तो ये प्रेसिडेंट के पास पावर है कि वो होल्ड करना चाहता है पेंशन को, रिकवरी करना चाहता है पेंशन से अगर कोई लॉस है तो उस केस पे, और ये हमेशा UPSC से कंसल्ट होना चाहिए। नेक्स्ट क्या है, रिमूवल फ्रॉम द सर्विस. तो हमने मेजर पेनल्टी में क्या देखा, सबसे पहले हमने देखा with holding of promotion, promotion को रोक लिया, रिडक्शन कर दिया स्टेज में, कंपल्सरी रिटायरमेंट, और अब क्या है, रिमूवल फ्रॉम द सर्विस, किसी को रिमूव कर दिया। तो एक यहाँ पे एक चीज मैं आपको क्लियर कर देती हूँ, एक होता है रिमूव कर दिया और एक होता है डिसमिस कर दिया। इन दोनों में डिफरेंस क्या है, रिमूव और डिसमिस में दोनों को ही पोस्ट से हटाया जाता है, लेकिन जब आपको रिमूव किया जाता है तो आप कहीं दूसरी जगह पर री एम्प्लॉयड हो सकते हो, किसी दूसरी जगह पर आप जाके जॉब कर सकते हो, आपको उसकी अनुमति होती है। लेकिन डिसमिस के केस में आप री एम्प्लॉय नहीं हो सकते हो, आप कहीं और जॉब पर, कहीं और जगह पर जॉब नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो रिमूवल ऑफ सर्विस में क्या होगा, eligibility of pension and gratuity ends but can come back in another job in future in the same government और अदर गवर्नमेंट। तो अगर आपको रिमूव किया गया है तो आप सेम गवर्नमेंट में या किसी अदर गवर्नमेंट में दोबारा से जॉब कर सकते हो, लेकिन आपकी जो एलिजिबिलिटी है पेंशन और ग्रेजुएटी की वो एंड हो जाती है, वो नहीं मिलती आपको। तो नेक्स्ट डिसमिस, डिसमिस में भी अब यही होगा कि एलिजिबिलिटी पेंशन और ग्रेजुएटी की खत्म हो जाएगी, लेकिन दोबारा जॉब में आप जॉब में नहीं आ सकते हो, ठीक है। यहाँ पे कैन नोट आएगा, ठीक है, दोबारा आप जॉब में नहीं आ सकते हो डिसमिस के केस में, लेकिन रिमूव के केस में आप दोबारा ज्वाइन कर सकते हो। नेक्स्ट रिमूवल और डिसमिस, यहाँ पे मैंने मेंशन भी कर दिया। तो removal dismiss from services is a major penalty and procedure shall be followed by CCA rules. तो मैंने कल भी जब एमसीक्यू डिस्कस कर रहे थे हमने लास्ट क्लास में, तो हमने डिस्कस किया था माइनर और मेजर पेनल्टी में क्या डिफरेंस होता है। माइनर पेनल्टी को आप विदाउट डिपार्टमेंटल इंक्वायरी लगा सकते हो, बिना किसी इंक्वायरी के आपको बस काम की निंदा करनी है, सेंसर करना है, आप कर सकते हो, उसके लिए कोई डिपार्टमेंटल इंक्वायरी करने की जरूरत नहीं है। लेकिन जब आप किसी को सर्विस से रिमूव कर रहे हो, किसी के पोस्ट को आप डाउनग्रेड कर रहे हो या किसी की सैलरी या इंक्रीमेंट को अगर आप रोक रहे हो तो उस केस में आपको डिपार्टमेंटल इंक्वायरी लानी ज़रूरी है। बिना किसी इंक्वायरी के, बिना इंक्वायरी अथॉरिटी बैठे, बिना कोई प्रोसीडिंग हुए आप किसी को मेजर पेनल्टी नहीं सुना सकते। तो वहाँ पे मेजर पेनल्टी के लिए डिपार्टमेंट इंक्वायरी हमेशा ज़रूरी होगी। ठीक है, तो अगर मेजर पेनल्टी लगानी है तो आपको CCA रूल्स के तहत जो भी प्रोसीजर है हमारा कि कैसे अथॉरिटी होगी, कैसे प्रोसीडिंग स्टार्ट होगी, वो शुरू होनी ज़रूरी है। अब बात करते हैं टर्मिनेशन। तो termination shall be done on temporary government servant under CCS temporary service rule 1965। तो जो आपका टर्मिनेशन होगा, आप कोई भी ऐसा काम करें जो आपका कॉन्ट्रैक्ट है या टर्मिनेट हो गया, तो ये CCS टेम्पररी, टेम्पररी जो एम्प्लॉय होते हैं उनके लिए तो वो टर्मिनेट हो जाएगा। It is an administrative act and does not amount to dismissal. Termination does not cast a stigma in government servant and therefore does not result in fortified of post qualifying service. Termination का मतलब ये नहीं कि आपको रिमूव किया गया है, डिसमिस किया गया है, इसीलिए यहाँ पर मेंशन है कि आप कभी कंफ्यूज ना हो कि रिमूव या डिसमिस किया गया मतलब उसको टर्मिनेट किया गया है। यहाँ पे टर्मिनेशन का मतलब है कि अगर कोई एम्प्लॉय मान लीजिए टेम्पररी मोड पे लगा हुआ है, उसका कोई पीरियड है, उस पीरियड के बाद उसका वो खत्म हो जाता है, उसका वो पीरियड कॉन्ट्रैक्ट मान लीजिए वो खत्म हो जाता है, तो वो टर्मिनेट कर दिया गया अभी, तो वो उसका पीरियड टर्मिनेशन हो गया है। तो वो उसका काम ही इतने टाइम का था, टेम्परेरी बेसिस पे था, वो कभी ना कभी टर्मिनेट होना था, वो हो गया। इस केस में उसको रिमूव डिसमिस नहीं किया गया। जब रिमूव डिसमिस नहीं किया गया तो ये कोई पेनल्टी नहीं हुई। जब एम्प्लॉय का टर्मिनेशन होगा यहाँ पर CCS टेम्परेरी रूल्स के तहत, तो इसमें उसकी जो भी क्वालिफाइंग सर्विस है वो जब भी परमानेंट होगा आगे उसकी क्वालिफाइंग सर्विस को माना जाएगा यहाँ पर। As per the ruling of Supreme Court of India, if withholding of increment with cumulative effect is treated as a major penalty because it has a perpetual effect on the entire tenure of the service. तो वार्निंग जो यहाँ पे क्या है कि जब भी सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अकॉर्डिंग भी जब भी आप मेजर पेनल्टी करोगे तो उस टाइम आपको बहुत ही सोच समझ के पूरा प्रोसेस उसके अकॉर्डिंग करनी है, क्योंकि जब आप किसी का withholding of increment cumulative effect से कर रहे हो तो वो उसका ओवरऑल इफेक्ट उसके पूरे लाइफ टाइम पर पड़ रहा है। उसकी मेजर पेनल्टी जो आप लगा रहे हो उसका मॉनेटरी लॉस पूरा लाइफ टाइम हो रहा है और उसके साथ साथ उसकी फैमिली को भी सफ़र करना पड़ेगा। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान से करनी है पूरी प्रोसेसिंग कार्यवाही के बाद। लेकिन अगर आप किसी को वार्निंग दे रहे हो, किसी का एडमोनिशन, रिप्रीमेंड, क्वेश्चन, डिस्प्लेजर्स, तो ये बेसिकली क्या है, किसी को आप वार्निंग दे दिया, किसी को क्वेश्चन कर दिया, ये सब पनिशमेंट या पेनल्टीज नहीं है। ठीक है, ये पेनल्टीज या ये पेनल्टीज या पनिशमेंट नहीं है। तो मेजर पेनल्टी में बेसिकली जब हम बात करें कि ऑफिशियल डॉक में क्या लिखा है, अभी तक आप लोगों ने मेजर पेनल्टी समझ ली, तो ऑफिशियल डॉक में कुछ इस तरीके से लिखा है, आप यहाँ पर बस अपना ऑफिशियल डॉक के अकॉर्डिंग रिवाइज कर लोगे। तो reduction to a lower stage है, reduction to lower time scale of pay है, तो ये हो गया लोअर स्टेज का और ये हो गया पे के अकॉर्डिंग, जो हम ऑलरेडी एग्जाम्पल के थ्रू डिस्कस कर चुके हैं कि कम्युलेटिव और नॉन कम्युलेटिव में क्या होगा। तो period of reduction to time scale, जहाँ पे ग्रेड को पोस्ट को इस तरीके से कर देते हैं, और यहाँ पे बेसिकली सारी चीज़ें वही हैं। तो कंपल्सरी रिटायरमेंट, रिमूवल, डिसमिसल हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो यहाँ पे एक और चीज़ है कि जब हम C C S C C rule पढ़ते हैं तो अगर आप हमारी ऑनलाइन क्लासेस से जुड़े हो तो हमने जब स्टार्टिंग करी थी तो हमने आर्टिकल्स देखे थे कुछ 309, 310, 311, 148 का सब क्लोज 5। तो इस तरीके से हमने कुछ आर्टिकल पढ़े थे। और मेजर पेनल्टी को भी जो प्रोटेक्शन देता है वो हमारा कौन सा आर्टिकल देता है, आर्टिकल 311। तो एक बार मैं आपको रिवाइज करवा दूं, आर्टिकल 309 हमने पढ़ा, 310 पढ़ा, 311 पढ़ा। मैं सिर्फ एक ब्रीफ आइडिया दे रही हूँ यहाँ पे, डिटेल में नहीं पढ़ेंगे। तो आर्टिकल 309 में क्या है कि जो हमारा प्रेसिडेंट है या जो भी पोस्ट होती हैं सेंट्रल की, यूटी की कोई भी पोस्ट है तो उसकी टर्म्स कितनी होगी, उसकी कंडीशन, सॉरी उसकी कंडीशन क्या है उसके रिक्रूटमेंट की, वो सभी 309 के तहत प्रेसिडेंट डिसाइड करता है, और अगर स्टेट की है तो गवर्नर डिसाइड करता है, या इन दोनों के सबऑर्डिनेट अथॉरिटी डिसाइड करेंगे। जब हम 310 की बात कर रहे हैं तो 310 में क्या है कि कितने टाइम तक वो एम्प्लॉय जो है टेन्योर पे रहेगा, कितने टाइम तक उसकी वो पोस्ट जो है उसके पास बनी रहेगी। तो अब यहाँ पे पावर्स मिल गई हैं प्रेसिडेंट को और गवर्नर को कि वो कोई भी पोस्ट क्रिएट कर सकते हैं, उनकी उनकी एलिजिबिलिटी और उसको अपने प्रसाद पर्यंत जो वर्ड यूज करते हैं हम कि उसको कितने टाइम तक उस पोस्ट पर रखना है। तो यहाँ पर तो क्या हुआ कि जो एम्प्लॉइज किसी पर आप रख रहे हो किसी पोस्ट पर तो उनके लिए खतरा है, क्योंकि आपने अगर उसको रखा है तो कभी भी आप उसको रिमूव कर सकते हो। तो इन पावर्स को कंट्रोल कौन करता है, आर्टिकल 311 करता है, जो कि कहता है कि आप किसी भी एम्प्लॉइज को एक तो कोई भी आके उसको नहीं हटा सकता है, या तो अपॉइंटिंग अथॉरिटी या उससे सीनियर या प्रेसिडेंट, ये सब लोग ही हटा सकते हैं किसी को किसी पोस्ट से, ठीक है। जो भी हमारी group A, group B, C इस तरीके से पोस्ट है तो ये हटा सकते हैं। सेकंड, अगर आप उसको हटा रहे हो तो कोई ना कोई कारण होना चाहिए, कोई चार्ज अगर आप उस पर लगा है तो उस एम्प्लॉय को पूरा मौका मिलेगा, पूरा फेयर जो है ट्रांसपेरेंट डिसीजन होगा कि जो भी अगर मान लीजिए किसी एम्प्लॉय पर, किसी गवर्नमेंट सर्वेंट पर कोई चार्ज लगा है तो क्या चार्ज लगा है, उसकी क्या क्या कॉन्सिक्वेंसेज हैं, तो उसकी पूरी प्रोसेसिंग चलेगी, इंक्वायरी अथॉरिटी बैठेगी, उसके बाद आप किसी को रिमूव कर सकते हो डिपेंडिंग ऑन द रिजल्ट, लेकिन आप किसी को ऐसे ही हटा नहीं सकते हो। तो ये आर्टिकल 311 हमारा इसको कंट्रोल करता है। तो मेजर पेनल्टी जो है वो तो हमारी आर्टिकल 311 के साथ प्रोटेक्शन है, तो इसीलिए ये इसको बोला जाता है कि जब आप किसी पर इंक्रीमेंट या कुछ ऐसा आप कर रहे हो, किसी को रिडक्शन कर रहे हो स्केल में, पोस्ट में इंक्रीमेंट रोक रहे हो, रिमूव कर रहे हो, डिसमिस कर रहे हो, तो आर्टिकल 311 के तहत पहले डिपार्टमेंटल इंक्वायरी होगी और उसमें दोनों में ही क्या होगा कि जो गवर्नमेंट सर्वेंट है उसको अपनी पक्ष रखने का, अपना डिफेंस करने का खुद को मौका दिया जाएगा कि वो अपने आप को डिफेंड कर सके। तो ये हमारा आर्टिकल 311 में ज़रूरी है। और एक और चीज़ यहाँ पर होती है कि जिसने शिकायत की है वो अथॉरिटी में नहीं हो सकता, क्योंकि अगर जिसने शिकायत की है वही इंक्वायरी कर रहा है तो पूरे चांसेस है, वो 99% चांसेस है कि वो अपने फेवर में ही रिजल्ट लेके आएगा, अपने फेवर में ही रिजल्ट सुनाएगा, तो वो नहीं हो सकता है।
सेकंड कि जिसने शिकायत की है वो नहीं हो सकता, और जिसके खिलाफ शिकायत है वो इन्वेस्टिगेट ऑफिसर नहीं हो सकता, क्योंकि अगर जिसके खिलाफ शिकायत है वही इन्वेस्टिगेट ऑफिसर है तो जो भी प्रूफ है, जो भी रेलिवेंट डॉक्यूमेंट्स हैं जिनसे भी साबित हो सकता है कि वो उसने ही जुर्म किया है, तो वो सारे टेम्पर हो जाएंगे। तो इन दोनों केसेस का भी ध्यान रखना। तो यहाँ पे बहुत ही फेयर और ट्रांसपेरेंट डिसीजन होगा, तभी किसी को पोस्ट से हटाया जा सकता है, और वो भी बिना किसी डिपार्टमेंटल इंक्वायरी के नहीं, पहले डिपार्टमेंटल इंक्वायरी बैठनी ज़रूरी है। तो I hope ये तीन आर्टिकल आपको क्लियर हो गए होंगे, ये आप डिटेल में पढ़ लीजिएगा। तो minor penalties does not enjoy protection under article 311। तो माइनर पेनल्टी को प्रोटेक्शन नहीं है, क्योंकि माइनर में हम बहुत ही माइनर पेनल्टीज दे रहे हैं, किसी की निंदा करना है, वहां पे इंक्वायरी की जरूरत नहीं है। तो without the departmental inquiry government servant can be punished. तो अगर किसी को माइनर देनी है तो बिना किसी इंक्वायरी के आप माइनर पेनल्टी दे सकते हो। But if there is a possibility of imposing penalty for withhold of increment or recovery, the prescribed procedure will be followed. लेकिन अगर आप किसी का अमाउंट से रिकवरी कुछ कर रहे हो अपनी गवर्नमेंट लॉस की, किसी का इंक्रीमेंट रोक रहे हो, किसी को रिमूव कर रहे हो, डिसमिस कर रहे हो, तो उस केस में डिपार्टमेंटल इंक्वायरी बैठानी ज़रूरी है। और यही हमारा आर्टिकल 311 जो है अपना प्रोटेक्शन देता है एम्प्लॉयज़ को। तो firstly minor penalties lighter penalties होती हैं, जबकि हमारी मेजर पेनल्टी क्या होती है, हैवियर पेनल्टीज, जिसका आपका पूरा आप पर अफेक्ट पड़ता है, मॉनेटरी भी और आपकी सर्विस पे भी। सेकेंडली जो मेजर पेनल्टी है could be imposed only by the appointing authority, ठीक है, अपॉइंटिंग अथॉरिटी है या जिसको भी पावर है वो अपॉइंटिंग अथॉरिटी ही मेजर पेनल्टीज लगा सकता है, whereas authorities subordinate to the appointing authority have been designated to impose minor penalties. Appointing authority major penalty लगा सकता है, लेकिन अगर अपॉइंटिंग अथॉरिटी के कोई सबऑर्डिनेट है तो वो सिर्फ माइनर पेनल्टी लगा सकता है, मेजर नहीं लगाएगा। मेजर हमेशा अपॉइंटिंग अथॉरिटी या उससे ऊपर वाले लोग ही लगा सकते हैं, उसके नीचे नहीं लगा पाएंगे। थर्डली क्या है यहाँ पर, major penalties can be impose only after conducting a detailed oral hearing. तो पूरा हियरिंग होगा हमारे CCA रूल्स के तहत, जो कि रूल 14 में हमारा कंप्लीट है फॉर्मल चार्ज अपलोड। तो पूरा प्रोसीजर की पूरा प्रोसेस चलेगा, चार्ज ऑफिसर होगा वो, उसको चार्ज शीट दी जाएगी, फिर उसके अकॉर्डिंग पूरा प्रोसीजर उसको रिपोर्ट दी जाएगी एंड में, वो भी हम एक क्लास में कवर करेंगे, आपको आइडिया मैं दे दूंगी, ठीक है, ताकि आप एग्जाम में क्रैक कर पाओ एग्जाम आसानी से। Unless conduct of inquiry has been dispensed with under second provision of Article 3112 reproduced in Rule 19 of CCA rules against this ordinary under normal circumstances minor penalty can be imposed after issue of memorandum and perusal of responsible of the delinquent. तो माइनर को आप सिर्फ MOU या आपने जो भी है आपने ऑर्डर तैयार कर दिया और माइनर पेनल्टी दे दी, लेकिन मेजर में आप हमेशा डिपार्टमेंटल इंक्वायरी बिठाओगे और जो भी रूल्स हमारे CCS, CCA के तहत वो आप करोगे। तो पेनल्टीज आपको पता चल गई। अब यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं कि पेनल्टीज के बारे में, क्या can two penalties be impose for one lapse और ऑफेंस, कि एक ही ऑफेंस के लिए क्या दो पेनल्टी दी जा सकती हैं?
एक ही काम है उसके लिए आप दो पेनल्टीज दे रहे हो, तो normally no need to impose two penalty at a time, क्योंकि कोर्ट भी एक ही सजा के लिए, एक ही सजा के एक ही जो जुर्म है उसके लिए दो दो सजा तो नहीं सुनाते, है ना। तो दो पेनल्टीज एक ही टाइम पर एक ही जुर्म के लिए नहीं हो सकता है, no need to impose that. The authority should bear in mind that when more than one penalty is imposed, the net cumulative effect on the GS should not be so severe as to make impossible for him to bear this strain. लेकिन ऐसा हो सकता है कि एक पेनल्टी आपने लगाई किसी एक एक्ट के लिए और तब तक दूसरा ऑफेंस हो गया और दूसरी पेनल्टी फिर आपने लगा दी। ऐसा तो हो सकता है कि एक ऑफेंस हुआ उसके लिए पेनल्टी लग गई, फिर दूसरा ऑफेंस हुआ दूसरा जुर्म है उसके लिए पेनल्टी, फिर थर्ड उसके लिए, तो कितनी भी कंटिन्यूस हो सकती हैं। तो यहाँ पे क्या होगा, कम्युलेटिव इफेक्ट हम देखेंगे। मान लीजिए यहाँ पर आपने पेनल्टी लगा दी कि एक साल के लिए आपका इंक्रीमेंट होल्ड, यहाँ पे आपने लगा दी दो साल के लिए होल्ड, फिर आगे मान लीजिए आपने चार साल के लिए होल्ड लगा दी, तो आप क्या देखोगे, ऐसे उस पेनल्टी में मेंशन करना होगा कि ये जो पेनल्टी एक साल का इंक्रीमेंट होल्ड और फिर दो साल का इंक्रीमेंट होल्ड है, क्या ये एक प्लस टू होगा या फिर ये एक से ही स्टार्ट हो जाएगा, जिस डेट से आपने कहा उसी डेट से स्टार्ट हो जाएगा और पहले वाली भी साथ रहेगी। अगर ऐसा होगा जनरली कि जैसे मान लीजिए ये पेनल्टी आपकी लगी फर्स्ट दिसंबर से, ये पेनल्टी आपकी लगी फर्स्ट मार्च से, तो ये पेनल्टी आपकी चल रही थी, तीन महीने आपके ऑलरेडी हो गए थे, यहाँ पे आपके नाइन बचे थे। अगर ऐसा है कि ये इसके बाद शुरू होगी तो नाइन मंथ्स के बाद शुरू होगी, लेकिन अगर ऐसा है कि जिस दिन डेट है उसी दिन से ये पेनल्टी स्टार्ट हो जाएगी तो ये वाली तो आपकी लैप्स ही होगी, क्योंकि नाइन मंथ्स आपके यहाँ पर कवर हो रही हैं। अब इस फर्स्ट मार्च से आपकी टू ईयर्स तक का होल्ड हो जाएगा। तो इस तरीके से ये देखी जाएगी। लेकिन जब भी कोई भी पेनल्टी लगाई जाएगी किसी भी गवर्नमेंट सर्वेंट पर, तो इतना ध्यान जरूर रखना है कि आप चाहे कितनी भी पेनल्टीज लगा दो, लेकिन इतना भी बुरी तरीके से पेनल्टीज नहीं लगानी है कि उस गवर्नमेंट सर्वेंट के लिए सहन करना ही मुश्किल हो जाए, तो इस बात का भी ध्यान रखना है। तो government, government servant should not be so severe so to make it impossible for him to bear this strain, इतना भी तनाव में ना आ जाए, तो वो बात भी आपको ध्यान रखनी है यहाँ पर। तो ये था हमारा पेनल्टीज का, जो कि आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट था। यहाँ से आपका क्वेश्चन आता ही आता है माइनर पेनल्टीज मेजर पेनल्टी को लेकर। आई होप आपको ये टॉपिक बहुत ही अच्छे से क्लियर हो गया होगा, अब आपके पास कोई डाउट नहीं होगा। फिर भी कोई डाउट है, कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, तो मैं आप लोगों को और इन्फॉर्मेशन दे दूं। साथ ही आप हमारी Study Portal Academy आपको डाउनलोड कर लीजिए, वहाँ पर आपको इस तरीके के काफ़ी सारी फ्री टेस्ट भी मिलेंगे और हमारे ऑनलाइन कोर्सेज और Mock test Series भी वहाँ पर अवेलेबल है, साथ ही रिकॉर्डेड कोर्सेज भी अवेलेबल हैं। ये ऐप हमारी एंड्रॉयड और ऐप स्टोर दोनों पर ही अवेलेबल है। अगर आप तैयारी कर रहे हैं किसी भी प्रिंसिपल, वाइस प्रिंसिपल एग्जाम की, UPSC, KVS, NVS, EMRS या कोई भी स्टेट लेवल का, तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं हमारे ऑनलाइन बैचेस में, जहां पर इसी तरीके से हम पूरा सिलेबस टॉपिक वाइज कवर करते हैं ताकि आपकी तैयारी अच्छे से हो, आपके पूरे डाउट्स वहां पर सॉल्व किए जाते हैं।
लाइव बैच होता है। तो हमारे पास तीन बैचेस अवेलेबल हैं अभी फिलहाल प्रिंसिपल के लिए, क्योंकि आपका एग्जाम 17 जुलाई को है, तो 17 जुलाई की वैलिडिटी के साथ आप कोर्स ले सकते हैं, जिसमें सारी रिकॉर्डेड वीडियोस होंगी और Mock test होंगे, क्लास नोट्स पीडीएफ की फॉर्मेट में होंगे, ताकि आपकी तैयारी अच्छे से हो जाए। और अगर आप चाहते हैं कि यूपीएससी के अलावा मैं कोई और एग्जाम भी आगे फ्यूचर में देने वाला हूँ या देने वाली हूँ, तो उसके लिए आप हमारा वन ईयर वैलिडिटी का कोर्स खरीद सकते हैं, जिसमें कि आपको पूरा कोर्स मिलेगा, पूरी क्लासेस, पीडीएफ और आपकी टेस्ट। इन क्लासेस को, इन टेस्ट को आप अनलिमिटेड अटेम्प्ट कर सकते हैं यहाँ पर। तो अभी हमारा ऑफर चल रहा है, जो कि अगर आप वन ईयर वैलिडिटी के लिए खरीदते हैं तो उस पर ऑफर है। वहाँ पर आप ऐप डाउनलोड करेंगे, कोर्स को सर्च करेंगे, जून सेल ऑफर पे आप अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरीके से क्योंकि यूपीएससी VICE PRINCIPAL की आज लास्ट डेट है फॉर्म की, अगर आप लोगों ने फॉर्म फिल नहीं किया अभी तक तो वो फॉर्म भी आप फिल कर लीजिए, अगर प्रिंसिपल के साथ साथ VICE PRINCIPAL की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि सिलेबस लगभग सेम होता है, बस थोड़ा सा लेवल डिफिकल्ट हो जाता है प्रिंसिपल में। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो हमारा VICE PRINCIPAL का लाइव बैच ऑलरेडी रनिंग है, अभी अभी कुछ दिन पहले स्टार्ट हुआ है, जिस दिन नोटिफिकेशन आई थी उससे नेक्स्ट डे बैच स्टार्ट कर दिया गया था। 16 जून तक कूपन है उसमें, यानी कि आज लास्ट डेट है। अगर आप लेना चाहते हैं तो अर्ली बर्ड डिस्काउंट लगाएंगे तो आपको सीधा टेन थाउजेंड का डिस्काउंट आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो आपको इस तरीके की वीडियोस मिलती हैं, इन वीडियोस को आप जितनी बार चाहे उतनी बार देख सकते हैं। साथ ही इस तरीके से आपको पीडीएफ मिलती हैं और आपके ऑनलाइन टेस्ट रहते हैं। आप हमारी वेबसाइट पर भी विजिट कर सकते हैं, वहाँ पर भी इस तरीके की काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है और साथ ही आप हमें सोशल मीडिया पर फॉलो कर सकते हैं। अगर आप लोग हमारे साथ व्हाट्सएप पर नहीं जुड़े हैं, ताकि जैसे कि अगर आप किसी कोर्स से नहीं भी जुड़े हैं, आपने नोट्स लिए हैं या आप जैसे कि ये वीडियोस हैं वो देख रहे हैं, तो आप इनकी अगर पीडीएफ जो है आपको व्हाट्सएप के थ्रू सेंड कर दी जाती हैं, या कोई भी एग्जाम है उस एग्जाम के फॉर्म कब आए, लास्ट डेट कब है, एडमिट कार्ड आए, Previous Year Paper, कोई भी इंपॉर्टेंट उसके लिए न्यूज़ है, तो वो सभी आपको व्हाट्सएप के थ्रू सेंड कर दी जाती है। तो ये हमारा हेल्पलाइन नंबर है eight double four seven four one zero one zero eight. इस नंबर को आप सेव कर लीजिए। इस नंबर पर आप नेम, सिटी, एग्जाम लिख के आप हमें सेंड कर सकते हैं। मान लीजिए आपका नेम है सीमा, तो सीमा लिखेंगे, सिटी मान लीजिए आपकी दिल्ली, तो आप दिल्ली लिखेंगे, और एग्जाम मान लीजिए आपका UPSC PRINCIPAL या VICE PRINCIPAL, तो आप UPSC PRINCIPAL लिखेंगे, ताकि आपको रेलिवेंट ब्रॉडकास्ट में ऐड कर लिया जाए और आपके पास पूरी इन्फॉर्मेशन आती रहे। तो वीडियो कैसी लगी आपको, आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, अपना फीडबैक शेयर करें और इस वीडियो का लिंक अपने जितने भी कलीग्स हैं उन सभी लोगों के साथ शेयर करें जो कि तैयारी कर रहे हैं। ठीक है, तो ये सभी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, app, website, social media links, और इसके अलावा इस तरीके के पीडीएफ में आपको लिंक मिलेंगे जहां पर आप और भी इसके अलावा काफ़ी सारी वीडियोस हैं, हमारी प्लेलिस्ट बनी है प्रिंसिपल VICE PRINCIPAL की, उसमें आप देख सकते हैं काफ़ी सारे डेमो वीडियो, इसको भी आप डेमो वीडियो ही कंसिडर कर सकते हो, जहाँ पे हमने आज सिर्फ रूल इलेवन के बारे में डिस्कस किया। इसी तरीके की बहुत सारी वीडियोस भी आपको मिल जाएंगी, एमसीक्यू सीरीज होती है वो भी आप देख सकते हैं, वो भी आप अटेम्प्ट कर सकते हैं हमारी ऐप पर जाकर भी। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको शेयर कर दी है। फिर भी अगर आपके पास कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, तो फील फ्री टू आस्क, आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। Thank you for your attention.
तो कोई भी डाउट, कोई भी क्वेरी रिगार्डिंग दिस रूल जो हम आगे की क्लास लेकर आएंगे आप लोग के लिए, उसमें हम डिस्कस करेंगे पूरा प्रोसीजर, जो एक प्रोसीजर होता है फ्लो चार्ट के जरिए, ताकि आपको समझ में आ जाए कि किसी पर अगर चार्ज लगेगा तो इंक्वायरी से लेकर उसके चार्ज लगने तक क्या प्रोसीजर रहता है। तो एनी क्वेरी टिल नाउ, कोई भी क्वेश्चन अगर आपके मन में है, कोई भी डाउट है तो आप हमसे पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में कमेंट करके, या आप हमारे व्हाट्सएप के माध्यम से जुड़े। इसके अलावा हम आपको नोट्स भी प्रोवाइड करते हैं ऑल ओवर इंडिया। तो Study Portal आपको ऑनलाइन क्लासेस जो कि लाइव बैच होता है वो भी, साथ ही आपको रिकॉर्डेड क्लासेस का बैच, और इसके अलावा नोट्स बाय कोरियर भी आप ले सकते हैं। Mock test भी अवेलेबल है। और अगर आप अभी विद इन जून अगर आप कोई भी UPSC VICE PRINCIPAL का कोर्स परचेज करते हैं तो अभी हमारा ऑफर है, आपको hard copy notes free of cost आपके घर तक मिलेंगे नोट बाय कोरियर। तो नोट्स आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगे अगर आप कोई भी ऑनलाइन कोर्स परचेज करते हो विद वन ईयर वैलिडिटी, ना कि सेवनटीन जुलाई वाला। One year validity UPSC principal या वाइस प्रिंसिपल का कोई भी बैच रिकॉर्डेड या फिर लाइव, आपको उसके साथ आपके नोट्स बाय कोरियर घर तक मिलते हैं। तो आई होप यहाँ पर आपकी क्लियर है। एनी डाउट, एनी क्वेरी तो फील फ्री टू आस्क। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you so much, bye bye, take care. Hello everyone, hello everyone, good morning and welcome back to the channel Study Portal. तो Study Portal पर आप सभी लोग का एक बार फिर से स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में हम करेंगे जो मोस्ट इम्पोर्टेंट रूल है, रूल इलेवन, जिसमें कि हम डिस्कस करेंगे माइनर पेनल्टीज़ क्या हैं और मेजर पेनल्टीज़ क्या हैं। इससे पहले हमने एक वीडियो की थी जो अगर आप लोगों ने नहीं देखी अभी तक तो वो आप लोग देख लेना। CCS CCA रूल्स पर हम एमसीक्यू लेकर आए थे आप लोग के लिए, तो आई होप आपने वो देखी होगी, तो आपको उसके बारे में इंफॉर्मेशन होगी। तो वहाँ पे भी जो क्वेश्चन थे ज़्यादातर मोस्टली वो किससे थे, रूल इलेवन से। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको एक्सप्लेन करने वाली हूँ कि रूल इलेवन क्या है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन आता ही आता है। ठीक है, तो CCS CCA का ही एक पार्ट है ये, टोटल थर्टी फाइव रूल है, उसमें से रूल इलेवन जो कि बताता है पेनल्टीज़ के बारे में। ये अगर आप कोई भी प्रिंसिपल, वाइस प्रिंसिपल या फिर यूडीसी, कोई भी एग्जाम अगर इस टाइप का आप दे रहे हो जहां पर एडमिन फाइनेंस या CCS CCA रूल्स आते हैं तो उसके लिए आपका ये इंपॉर्टेंट रहेगा। तो वीडियो का लिंक अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए अगर अभी तक आप लोगों ने शेयर नहीं किया है, और साथ ही अगर आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि अगर आप UPSC Principal या Vice Principal या फिर KVS Principal Vice Principal या NVS EMRS या स्टेट लेवल के किसी भी एग्जाम की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो हम आपको यहाँ पर इस टाइप की बहुत सारी वीडियोस मिलेंगी जिसमें हम एमसीक्यू भी डिस्कस करते हैं, टॉपिक भी डिस्कस करते हैं। साथ ही अगर आप लोगों ने अभी तक हमारी ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो हमारी ऐप है Study Portal Academy. इस ऐप को आप डाउनलोड कर सकते हैं। ये ऐप एंड्रॉयड और ऐप दोनों के लिए ही अवेलेबल है। यहाँ पर आपको काफ़ी सारे online courses, test series, mock test, free videos भी कुछ यहाँ पर मिलेंगी। साथ ही अगर आप प्रिंसिपल Vice Principal का बैच चाहते हैं तो वो भी इस पर मिलेगा। तो दोनों का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं, मोस्टली लोग जो नहीं जानते उन लोगों के लिए एक बार फिर से बता दूँ, तो जो हम बैच चलाते हैं उसमें क्या जो फीचर्स हैं वो क्या रहेंगे। आपको सबसे पहले तो वन ईयर की वैलिडिटी होती है, यानी कि आप उस कोर्स को वन ईयर तक देख सकते हो। सिलेबस आपका पहले कवर हो जाएगा, लेकिन आप उन सभी वीडियोस को, सभी जो Mock test हैं उनको, यो जो भी आपको उसमें स्टडी मटेरियल मिलेगा सबको आप वन ईयर की वैलिडिटी के साथ देख सकते हो। सेकंड, इसमें जो भी क्लास नोट्स होंगे, जिस जैसे कि मैं अभी इस पीपीटी से पढ़ा रही हूँ तो इस तरीके की सारी पीडीएफ के फॉर्म में आपको आपके ऐप पर मिलेंगी। थर्ड, आपको सब्जेक्ट वाइज टेस्ट मिलते हैं, टॉपिक वाइज टेस्ट मिलते हैं, जैसे CCS CC है तो इससे रिलेटेड टेस्ट मिलेंगे, इस टाइप के सारे टेस्ट वहाँ पर आपको मिलते हैं। अगर आप लाइव ले रहे हैं तो इंटरेक्टिव सेशन होगा, क्योंकि जो भी डाउट्स होंगे आप उसमें पूछ सकते हैं। अदरवाइज रिकॉर्डेड बैच भी अवेलेबल है। तो ये सारी फैसिलिटीज़ अवेलेबल है। और यहाँ पर हम आपको ना सिर्फ आपका part one Hindi, English, math, reasoning, GK, बल्कि उसके साथ जो फोकस रहता है मेन जो आपके एग्जाम का स्पेसिफिक पोर्शन है, admin, finance and education, academics और ऑफिस प्रोसीजर। जब आप UPSC की बात करते हैं तो वहाँ पे एक ऑफिस प्रोसीजर का टॉपिक भी जुड़ जाता है। तो उन सभी टॉपिक्स पर हम आप लोग के लिए वीडियोस लेकर आते हैं। पूरा सिलेबस हम थोरोली कवर करते हैं आपके ऑनलाइन कोर्सेज में। तो अगर आपका एग्जाम है 17 जुलाई को, आपने UPSC Principal का एग्जाम दिया और 17 जुलाई को आपका एग्जाम है, तो आप ये बैच खरीद सकते हैं। रिकॉर्डेड बैच है जो कि आपका 17 जुलाई तक वैलिड रहेगा। लेकिन अगर आप तैयारी कर रहे हैं किसी और कोर्स की भी, साथ ही KVS Principal या किसी और पोस्ट के लिए प्रिंसिपल लेवल पे, तो वन ईयर वैलिडिटी वाला रिकॉर्डेड बैच खरीद सकते हैं। अदरवाइज हमारे लाइव बैच भी अवेलेबल हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं UPSC Vice Principal की वैकेंसी आई है और आज उसकी लास्ट डेट है। अगर आप में से किसी को UPSC Vice Principal का फॉर्म फिल करना और नहीं फिल किया है तो आज 16 जून लास्ट डेट है, तो वो आप जो है फिल कर लीजिए। और जो बैच है हमारा Vice Principal का लाइव, उसे आप ज्वाइन कर सकते हैं। अभी उस पर टेन थाउजेंड का डिस्काउंट है, आपको उसके लिए कूपन कोड लगाना होगा अर्ली बर्ड, जो कि आज तक वैलिड रहेगा।
तो आपको जो भी कोर्सेज होते हैं इस तरीके के आपको वीडियोस मिलेंगी जो आप अनलिमिटेड एक्सेस कर सकते हैं। साथ ही इस तरीके से आपको पीडीएफ्स की फॉर्म में नोट्स वहाँ पर मिलते हैं और आप हमारी वेबसाइट पर भी विजिट कर सकते हैं। साथ ही हमारे चैनल को यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और इसके अलावा आप हमें सोशल मीडिया पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो अगर आप तैयारी कर रहे हैं किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की, किसी भी टीचिंग एग्जाम की स्पेसिफिकली, तो आप हमारे साथ व्हाट्सएप के माध्यम से जुड़ सकते हैं ताकि आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। तो जिन बच्चों ने व्हाट्सएप किया था उनको पिछली जो CCS CCA वाली एमसीक्यू की फॉर्मेट में जो पीडीएफ थी वो आपको आ चुकी होगी, वो आप चेकआउट कर सकते हैं। अगर आपको नहीं मिली है या आप हमारे साथ अभी तक नहीं जुड़े हैं तो अपना नाम, शहर का नाम, एग्जाम का नाम लिख के हमें सेंड कर दीजिए इसी हेल्पलाइन नंबर पर 8447410108 पर। जैसे कि आपका नाम मान लीजिए अनुज है तो अनुज लिखेंगे, सिटी मान लीजिए आपकी जो है लखनऊ है तो आप यहाँ पे लखनऊ लिख देंगे, या दिल्ली है तो दिल्ली लिख देंगे। एग्जाम आपका यूपीएससी है तो यूपीएससी या फिर KVS, EMRS, DSSB, KVS, कोई भी टीचिंग एग्जाम हो किसी भी लेवल पर, PRT, TGT, PGT, principal, vice principal सभी की तैयारी होती है। तो चलिए अब चलते हैं हम अपने मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक पर जो हम आज के इस क्लास में करने वाले हैं।